Hello everyone, welcome to Study Rumble. I am Tushar. चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का क्वांट्स प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट टू। और ये जो प्रैक्टिस सेशन है बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं उन सभी बच्चों के लिए जिनका भी अपकमिंग टाइम में एग्जाम है, सीजीएल का, CHSL का, या फिर कोई रेलवे का एग्जाम है लाइक ग्रुप डी है, या फिर डी ट्रिपल एस बी का आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इवन अभी देखिए आपका D double F C L का एग्जाम निकला हुआ है, लाइक उसका नोटिफिकेशन आया, तो उसमें भी देखिए काफ़ी यूजफुल रहेंगे आपके सेशंस, क्योंकि अल्टीमेटली आपका एग्जाम टीसीएस ही लेगा और जो क्वेश्चंस होते हैं वो इधर उधर ही करता रहता है, यहाँ के वहाँ, वहाँ के यहाँ, ठीक है। सो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, out of six numbers the sum of first five number is seven times the six number, if their average is one thirty six then the six number is. Question को एक बार हिंदी में समझिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है आपके पास छह नंबर दे रखे हैं, तो शुरू के पांच नंबर का आपका सम है वो बराबर है seven time of the six number, और इन सभी का एवरेज आपका वन थर्टी सिक्स। तो आपसे बोला गया कि सिक्स नंबर क्या है बताओ। सो देखिए आप मान लीजिए लेट करिए पहले सिक्स नंबर को एक्स, ठीक है, सिक्स नंबर आपका एक्स मान लेते हैं। अब देखिए इसमें बोला है सम ऑफ फाइव, ठीक है, सम ऑफ फर्स्ट फाइव, ठीक है, सम ऑफ फर्स्ट फाइव की बात करें फाइव नंबर्स की तो बराबर है आपका सेवन टाइम्स ऑफ सिक्स यानी सेवन एक्स के बराबर है। अब देखिए एवरेज क्या होता है, एवरेज होता है आपका sum of observation, sum of observation. देखिए हर एक क्वेश्चन के साथ मैं आपको उसका कंसेप्ट लॉजिक सब बताता हुआ चलूंगा, सो that आपके जो बेसिक्स हैं वो क्लियर रहे। ओके, अपन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ठीक है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। अब देखिए सम कैसे करेंगे, हमें छह नंबरों का क्या करना पड़ेगा, सम करना पड़ेगा। अब देखिए शुरू के फाइव नंबर का सम कितना है सेवन एक्स, और लास्ट नंबर है आपका एक्स, यानी एवरेज आपका वन थर्टी सिक्स यहाँ लिखिए। सेवन एक्स प्लस एक्स करेंगे आपको हो जाएगा seven x plus x eight x हो जाएगा, सॉरी एक्स, ठीक है, ये आपका एट एक्स हो जाएगा बाद में, और नीचे आएगा आपका सिक्स। ओके, सब देखिए ये आपको हो जाएगा finally one thirty six, eight x बनेगा, एट नीचे चला जाएगा और आपका सिक्स ऊपर, बराबर हो जाएगा आपका एक्स के, जो कि आपका सिक्स नंबर ही है। अब देखिए सेवनटीन एट जो वन थर्टी सिक्स और सेवेंटी सिक्स जो आपका आ जाएगा वन जीरो टू, तो आपका एक्स क्या आ गया वन जीरो टू आ गया, ये हो जाएगा आपका आंसर। ओके, आपको समझ में आ गया। So option one is the correct answer. चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, if x minus y is equals to four and x y is equals to forty five, then आपसे बोला है कि वैल्यू फाइंड करिए x cube minus y cube की। अब देखिए इसके दो तीन मेथड है, एक तो देखिए दो तो आपके जो तरीके हैं वो है आइडेंटिटी बेस्ड और एक तरीका है वैल्यू पुटिंग। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू पुटिंग करें क्या फायदा है, जब आपको पता है कि आप आइडेंटिटी लगा के बहुत ईजिली निकाल सकते हो तो क्यों वैल्यू पुट करना, क्यों अपना माथा खपाना उसके अंदर, ठीक है। तो देखिए मैं आपको सीधे आइडेंटिटी लिखवा रहा हूँ, वैल्यू पुट से नहीं करवाऊंगा सारे क्वेश्चन को। तो देखिए मेथड नंबर वन यानी आइडेंटिटी वन है आपकी, एक तो आपका क्या होता है x cube minus y cube आपको बराबर होता है, हालांकि वो एक ही रिजल्ट है, बस लिखने का तरीका अलग है, एक्स माइनस वाई इंटू में x square plus y square plus x y. देखिए एक जमाना होता था जब हम इस वाले मेथड को यूज़ करते थे या फिर इस आइडेंटिटी को यूज़ करते थे, बट अब वो जमाना चला गया। अब देखिए जैसे समय के साथ सब कुछ चलता है वैसे ही आपको भी अपने क्वेश्चंस करने के तरीकों को बदलना पड़ेगा। सो देखिए सेकंड आइडेंटिटी है आपकी कि x cube minus y cube आपको बराबर होगा एक्स माइनस वाई जो कि आपको गिवन ही होता है का होल क्यूब, ठीक है। अब देखिए माइनस है तो प्लस लगाएंगे, ठीक है, प्लस थ्री एक्स वाई इंटू में एक्स माइनस वाई। देखिए कुछ नहीं, आप इसमें क्या करेंगे, होल स्क्वायर होल क्यूब का फॉर्मूला लगाएंगे तो यही आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए फटाफट से वैल्यू पुट करिए क्योंकि तुमसे पूछा गया है, सेकंड वाले पुट करिए वैल्यू क्योंकि मैं इसी को प्रेफर करता हूँ, इसका जमाना चला गया। सो देखिए एक्स माइनस वाई का होल क्यूब क्या हो जाएगा, फोर का cube sixty four plus three into में फोर्टी फाइव, ठीक है, एक्स माइनस वाई कितना है इंटू में four, forty five into four one eighty into three five forty plus sixty four करेंगे तो ये हो जाएगा आपका सिक्स जीरो फोर आंसर, ठीक है। सो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बाकी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका four thousand three hundred rupees becomes four thousand six hundred forty four in two years at a simple interest. Find the principal amount that will become ten thousand one hundred four in five years at the same rate of interest. यानी रेट आपकी सेम रहेगी बट पहले आपको रेट निकालनी पड़ेगी। यहाँ पर देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन का, बहुत ही सिंपल सवाल है, बस अपने अपने सोचने का तरीका होता है। काफी लोग इसमें फॉर्मूला लगाते हैं बट मैं फॉर्मूला नहीं लगाऊंगा क्योंकि देखिए रेट का मतलब क्या होता है, सौ रुपये पे मिलने वाला कोई भी धन वो क्या हो जाएगा, आपका रेट हो जाएगा। सो देखिए पहले आप समझिए, तैंतालीस सौ रुपये थे आपके पास, ठीक है, फोर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ है आपका, दो साल का टाइम है, टू ईयर्स का टाइम है, और दो साल में कितने होगा आपके फोर सिक्स डबल फोर। आपको ब्याज कितना मिला है, इंटरेस्ट कितना मिला है, इंटरेस्ट आपको मिला है तीन सौ चवालीस रुपये, लेकिन ये दो साल के अंदर मिला। तो अगर मैं आपसे पूछूं एक साल में कितना मिलेगा, आप बोलेंगे एक साल में तैंतालीस सौ रुपये पे मेरे को कितना ब्याज मिल रहा है, एक साल में मिल रहा है एक सौ बहत्तर रुपये, लेकिन ये एक साल में मिल रहा है। अब देखिए ये तैंतालीस सौ रुपये पे एक साल में एक सौ बहत्तर है, मैं पूछा आपसे सौ रुपये कितना मिलेगा, तो आप बोलेंगे इसको डिवाइड कर दो फोर्टी थ्री से तो ये हंड्रेड हो जाएगा, और इसको फोर्टी थ्री से डिवाइड कर लो तो यहाँ पे फोर आ जाएगा, यानी एक साल में सौ रुपये आपको चार रुपये ब्याज मिलती है, और एक हमारा रेट हो जाएगी, यानी रेट कितने हमारे पास चार परसेंट की, ठीक है। समझ आई रेट कैसे निकाली। देखिए कोई भी धन जो आपको सौ रुपये में मिल रहा है एक साल के अंदर, वो क्या होती है आपकी रेट होती है। बेसिकली हंड्रेड पे जब हम कैलकुलेट करते हैं तो वो रेट हो जाती है, ठीक है। अब चाहे इसको आप ऐसे कर लेते कि one seventy two upon forty three hundred into hundred करते तो अभी आपकी रेट ही आती। भाई अपना अपना तरीका निकालने का, अपना अपना सोचने का लेवल है, ठीक है। एनीवेज रेट यहाँ पे फोर परसेंट आ गई। अब देखिए रेट आपको चल गया पता, आपसे ही बोला है कि भाई find the principal amount that will become ten thousand one hundred four in five years, यानी पांच साल में लगातार आपको ब्याज मिलेगी और आपका अमाउंट कितना हो जाएगा दस हजार एक सौ चार रुपये। यानी पांच साल में अगर लगातार ब्याज मिलेगी तो आपको पता होगा ऐसे में क्या होता है, जो आपका percentage as it is add हो जाता है, यानी पहले साल चार परसेंट, ठीक है, फिर दूसरे साल अगर मैं बोल रहा हूँ चार परसेंट, तो यानी आपकी टोटल की कितनी मिली आपको आठ परसेंट मिली, ठीक है। तो हिसाब से अगर आपकी पाँच साल में कितनी मिलेगी आपको बीस परसेंट ब्याज मिलेगी, ठीक है। बीस परसेंट का मतलब है कि जो आपका दस हजार एक सौ चार रुपये ये आपका एक सौ बीस परसेंट के बराबर है, जिसमें मैंने क्या किया एक सौ बीस से डिवाइड कर दिया, इंटू में हंड्रेड कर दिया, भाई प्रिंसिपल की वैल्यू आ जाएगी। अब देखिए मैंने इसको केवल परसेंटेज से कर लिया, मैं गया ही नहीं एसआई के कॉन्सेप्ट से, हमने केवल परसेंटेज के बेसिस पे ही कर दिया। भाई मैं चल के बताई पाँच साल में चार परसेंट से बीस परसेंट ब्याज मिलेगी, यानी ये, ये दस हजार एक सौ चार रुपये जो है ये मेरे एक सौ बीस परसेंट के बराबर है। तो मैंने डिवाइड एक सौ बीस से किया इंटू हंड्रेड कर दिया। अब देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा। अब देखिए बारह अट्ठे यानी ट्वेल्व एट नाइन्टी सिक्स। देखिए मैं हिंदी मतलब मैं हिंदी मीडियम से तो नहीं पढ़ा, बट मुझे हिंदी में ऐसे ही मल्टीप्लाई डिवाइड करना ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब मैं ज़्यादा कंफर्टेबल रहता हूँ।
तो यानी ट्वेल्व एट नाइन्टी सिक्स, तो फाइव बचेगा। फिर यहाँ पे देखिए जीरो नीचे उतरेगा फिफ्टी बनेगा। अब कितने करेंगे, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट बचेगा कितना आपका टू, तो ट्वेंटी फोर बन जाएगा, तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, तो एट फोर टू यहाँ पे एक जीरो टेन से मल्टीप्लाई करो तो एट फोर टू जीरो आपका आंसर हो जाएगा, eight four two zero answer. Okay, यानी ऑप्शन थ्री आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a person sells an article at ten percent below its cost price, had he sold it for three thirty two rupees more he would have made a profit of twenty percent. What is the original selling price of the article. देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है, मैं हिंदी में समझाता हूँ क्या कह रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक व्यक्ति किसी सामान को दस प्रतिशत कम दाम पे बेचता है जितनी उसकी सीपी है, यानी घाटे में बेचा दस प्रतिशत के। यदि वह उस आर्टिकल को तीन सौ बत्तीस रुपए ज्यादा में बेचता तो उसे बीस परसेंट का फायदा हो जाता। देखिए ये सवाल तो आप मौखिक भी कर सकते हैं, आपको साफ साफ दिख रहा है कि यदि तीन सौ बत्तीस रुपए में ज्यादा में बेच रहा है तो एक तो इसमें क्या कर रहा है, दस परसेंट का अपना घाटे को कवर कर रहा है जिसको पहले हो रहा था, और बीस परसेंट का फायदा भी कमा रहे हैं। टोटल ये तीन सौ बत्तीस रुपये आपके तीस परसेंट के बराबर है। मेरे को निकाले नाइन्टी परसेंट की वैल्यू, क्योंकि मैंने शुरुआत में से नाइन्टी परसेंट में ही बेचा था, तो इसको मैं तीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आपका आंसर नाइन नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। मुझे लग रहा है शायद काफी सारे बच्चों को समझ में नहीं आई होगी बात मैंने क्या बोला। सो देखिए कैसे करेंगे, मैं आपको एक एक चीज समझाता हूँ। मान लेते हैं इसकी सीपी थी आपकी हंड्रेड रुपीज, सीपी हंड्रेड मान लीजिए, ठीक है। अब इसने बोला है कि इसने इस आर्टिकल को दस परसेंट कम में बेचा है, यानी माइनस टेन परसेंट नाइन्टी में बेचा है, ये इसकी एसपी हो गई। अब ये कह रहा है यदि ये इस आर्टिकल को यदि ये इस आर्टिकल को तीन सौ बत्तीस रुपये ज्यादा में बेचे, थ्री थर्टी टू रुपीज मोर में बेचेगा, प्लस लगा दीजिए, तो इसे यहाँ से बीस परसेंट का फायदा हो जाएगा। इस हंड्रेड पे यहाँ से हटाता हूँ, यहाँ लिखता हूँ, जैसे क्या होगा, इस बीस परसेंट का फायदा होगा यहाँ पे, प्लस ट्वेंटी परसेंट है ना, यानी एक सौ बीस में बेचेगा इस आर्टिकल को। फिर तो आप समझ के देखिए कि तीन सौ बत्तीस रुपये ज्यादा कर देने से नाइन्टी से वन ट्वेंटी हो जा रहा है, थर्टी परसेंट ये कवर कर रहा है। आप तो समझ में आ गया जो मैं समझाना चाहता आपको। यानी मैं यहाँ से कहूंगा भाई थर्टी परसेंट की वैल्यू मेरी कितनी है, थ्री थर्टी टू है। मुझे तो नाइन्टी की निकालनी है क्योंकि इसने इनिशियली नाइन्टी में बेचा था, तो इन टू में थ्री इधर कर देता हूँ, इन टू में थ्री इधर कर दूंगा तो आपको नाइन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, यहाँ पर आपको नाइन्टी परसेंट आ जाएगा, या फिर नाइन्टी यूनिट्स के लीजिए, यही आपका हो जाएगा इनिशियल एसपी। तो नाइन नाइन्टी सिक्स यानी ऑप्शन फोर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इफ x की power two a is equals to y की power two b is equals to z की power two c does not equals to zero and x square is equals to y z, ना आपको बोला है वैल्यू फाइंड करिए a b plus b c plus c upon b c. तो देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, मल्टीपल तरीके हैं इसको क्वेश्चन को करने के, लाइक एक तरीका नहीं बहुत सारे तरीके हैं। एक तो वही आप प्रॉपरली इसको कर लें, लेकिन वो मैं इतना पे प्रेफर नहीं करूंगा क्योंकि देखिए मेरे को आपको वो तरीके सिखाने हैं जो आप एग्जाम में लगाएंगे, जिनको आप एग्जाम में यूज करने वाले हैं, ठीक है। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको वो वाला तरीका बता दूं जिसमें हम प्रॉपर डेरिवाइव करते हैं, भाई पावर वावर की वैल्यू कैसे रखें, क्या करें, वो तरीका बता दूं। उसमें बेसिकली रिलेशन आ जाता है आपका, जिसमें आपका ए बी बराबर बी सी बराबर सी हो जाता है, तो रिलेशन बन जाएगा वो आ, कुछ चीज़ों को करके लाइक इक्वेशंस बना बना के, उसमें क्या होगा आपका ए बी बराबर बी सी बराबर सी बन जाएगा। लेकिन मैं कह रहा हूँ आप एग्जाम में तो वो सब नहीं करेंगे, आपका टाइम थोड़ा ना इतना। तो देखिए कैसे करेंगे। मैंने आपको याद है वैल्यू पुटिंग एक कंसेप्ट ये बता रखा है कि अगर आपके पास नंबर ऑफ इक्वेशन कम है और नंबर ऑफ वेरिएबल बहुत ज्यादा है तो आपके पास जो एक्स्ट्रा वेरिएबल्स है आप उनको कुछ ना कुछ मान सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ए बी सी को कुछ नहीं मानेंगे, पूछे समझिएगा क्यों नहीं मानेंगे, क्योंकि आप देखिए यहाँ पे ऑप्शन में ए सी बी सी और ए बी है, तो आप ये फिर डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्योंकि अगर आप देखिए ए बी सी को कुछ मान लेंगे तो आप कैसे बोलेंगे भाई ए सी बी है फिर बी सी बी है फिर ए बी बी है, तो आपको पता नहीं चलेगा भाई क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। क्योंकि जनरली बच्चे क्या करते हैं यहाँ पे ए बराबर बी बराबर सी रख देते हैं, जो कि अगर आप करेंगे तो आपसे आपके देखिए सारे ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएंगे। समझ रहे हैं इस बात को, मतलब शुरू के तीन तो करेक्ट ही हो जाएंगे। फिर देखिए कैसे करेंगे, अगर आप ए बराबर बी बराबर सी नहीं रखना चाहते तो फिर कैसे होगा। सो देखिए इसमें आप क्या करिए, इसमें आप रखिए y बराबर z, या फिर आप x बराबर y बराबर z भी रख सकते हैं। लेकिन देखिए y बराबर z से आपका देखिए अपने आप ही x बराबर y बराबर z बन जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए अगर आप y बराबर z रखेंगे तो आप देखिए x स्क्वायर बराबर हो जाएगा आपका y स्क्वायर। अब ऐसा कब पॉसिबल है, जब x बराबर y हो, ठीक है, यानी यहाँ से आपको चल गया x बराबर y, तो x बराबर y बराबर z यहाँ से हो गया, ठीक है, बात समझ रहे हैं। हम चाहते तो हम शुरू में भी आपका x बराबर y बराबर z मान सकते थे, ठीक है, लेकिन देखिए हमने क्यों नहीं माना उसकी वजह समझिए, क्योंकि ये वाली जो इक्वेशन है आपकी केवल एक इक्वेशन ही है, इस एक इक्वेशन के अंदर आपकी तीन इक्वेशन छिपी हुई है, आप समझिए इस बात को, ठीक है। वो मैं आपको कभी और समझाऊंगा भाई वो कैसे छिपी हुई है, हम कभी कुछ और क्वेश्चन करेंगे या फिर कभी हम डिटेल में जाने करेंगे अलजेब्रा को, ठीक है। सो देखिए आपका x बराबर y बराबर z आ गया। अब देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे आगे, अब देखिए आपका x बराबर y बराबर z है। अब यानी ये जो आपका x के पावर टू ए प्लस वाई के पावर टू ए प्लस z के पावर टू सी है, तो आप ऐसे साफ साफ कह सकते हैं कि यहाँ से हमारा a बराबर b बराबर c भी होगा। अब काफी सारे बच्चों के पास शायद समझ में नहीं आएगी, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ मैं कैसे कह रहा हूँ, समझिएगा। आप पहले ये समझिए कि ए बी सी अलग अलग नंबर हो सकते हैं, मान लेते हैं, अभी हमने ये बात नहीं पता कि बराबर है, लेकिन आप ये तो मान रहे कि भाई हर एक जगह टू से मल्टीप्लाई हो रही है, मान रहे कि नहीं मान रहे। तो मैं आपके सामने क्या करता हूँ, एक्स बराबर वाई बराबर जेड रखा है ना, तो मैं लेट कर लेता हूँ एक बार के लिए कोई भी एक नंबर, जैसे टू लेट कर लेते हैं, क्या जा रहा है टू लेट या फिर थ्री लेट कर लेते हैं, थ्री में आप शायद कंफर्टेबल रहेंगे। तो मैंने मान लिया कि एक्स भी थ्री है, वाई भी थ्री है और जेड भी थ्री है, ठीक है। अब इनकी पावर रखते हैं कुछ ना कुछ, ठीक है। अब देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि जो एक्स का टू ए बराबर वाई का टू बी है बराबर जेड के टू सी है, और मैंने अभी आपके सामने एक्स वाई जेड बराबर ही रखा है, ठीक, मतलब प्रूफ ही किया है। सो अब देखिए हर एक की पावर के ऊपर टू से मल्टीप्लीकेशन होना है, मुझे नहीं पता कि पावर क्या आएगी। यहाँ पे मान लेते हैं ए है, यहाँ पे मान लेते हैं बी है और यहाँ पे मान लेते हैं सी है, समझिएगा। अब अगर मैं ये कह रहा हूँ कि थ्री की पावर टू ए मेरा पर्टिकुलरली, जैसे हम कह रहे हैं कि एक्स की पावर टू ए मेरा बराबर किस मानेंगे आप, जैसे मान लेते हैं मैं कह रहा हूँ क्या मानेंगे एट्टी वन ही मान लेते हैं, ठीक है, बात क्लियर है। तो आप बोलेंगे एटी वन तो मेरा थ्री की पावर फोर के बराबर होता है, यानी यहाँ से मेरा ए क्या आएगा टू आ जाएगा। लेकिन आपने अभी अभी बोला कि भैया एक्स का टू तो मेरा वाई का टू बी के बराबर भी है और वाई मेरा एक्स के बराबर ही था, यानी मैं क्या कहूंगा थ्री की पावर टू बी कहूंगा कि नहीं कहूंगा। और यहाँ से आपका मतलब क्या हो जाएगा कि भाई थ्री की पावर टू बी मेरा एट्टी वन के बराबर ही होगा। यहाँ से आप फिर बोलेंगे ये मेरा थ्री की पावर फोर के बराबर है। अब भाई अगर थ्री की पावर फोर के बराबर तो टू बी बराबर फोर हो जाएगा, यहाँ से फिर से आपकी बी क्या आ जाएगी वैल्यू टू आ जाएगी। भाई यहाँ से ए के लिए इस तरह से टू आई है, ए की टू, फिर यहाँ से बी की टू आ जाएगी, ऐसे आपकी सी टू आ जाएगी।
नहीं समझ आया तो कोई बात नहीं, आपको फिर से समझाता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ। जैसे मैंने क्या कहा कि देखिए यहाँ से हमने x बराबर y बराबर z पुट मतलब प्रूफ कर लिया, हमने निकाल लिया कि भाई x बराबर y बराबर z है हमारे पास, ठीक है। अब आप देखिए, आप फिर से इस इक्वेशन पे आप बोलेंगे कि x की पावर टू ए बराबर y की पावर टू बी बराबर z की पावर टू सी है, यानी यहाँ से मैं ये समझ गया कि मेरा ए बी सी बराबर होगा। अब कैसे होगा वो देखिए, हमने क्या किया, x को क्या मान लिया, थ्री मान लिया, तो y भी थ्री होगा z भी थ्री होगा। अब आप कह रहे हैं कि भाई थ्री की पावर टू ए बराबर होगी थ्री की पावर टू बी के बराबर होगी थ्री की पावर टू सी के। मैंने कहा ठीक है, तो एक नंबर मान लेते हैं ना किसी को, मान लेते हैं भाई ए टू है आपका, या फिर आप मान लीजिए कि थ्री की पावर टू आपका एटी वन के बराबर है, कुछ तो मानेंगे ना। तो हमने क्या कहा कि हमने मान लिया कि थ्री की पावर टू ए मेरा एटी वन के बराबर है। आपको पता ही है कि थ्री की पावर टू ए ये हो जाएगा थ्री की पावर फोर के, ठीक है। आप जानते हैं यहाँ से क्या हो जाएगा, टू ए बराबर फोर हो जाएगा, तो यहाँ से ए मेरा टू आ जाएगा। सिमिलरली आपने ये बात अभी अभी कही है कि भाई जो आपका एक्स का टू है, यानी थ्री की पावर जो टू ए है वो बराबर हो जाएगा थ्री की पावर टू बी के, यानी ये आपका बराबर होना चाहिए थ्री की पावर टू बी, ये भी एटी वन के बराबर होना चाहिए, क्योंकि थ्री की पावर टू ए आपका एटी वन के बराबर था। तो यहाँ से आप बोलेंगे बी की पावर जो बी आएगा आपका क्या हो जाएगा अगेन टू ही आ जाएगा। इसी तरीके से हमने ए की वैल्यू टू निकाली, ऐसी सी भी टू आ जाएगा। तो यहाँ से आप समझ गए कि भाई ए बराबर बी बराबर सी है मेरा, बात समझ गए कि नहीं समझे। तो देखिए वही मैं कह रहा था कि जो हम मैं आपको शुरू में बोल रहा था कि अगर आप और तरीके से करें, लाइक वैल्यू पुट ना भी करें, तो उसमें देखिए आप देखेंगे कि आपका ए बी बराबर बी सी बराबर सी ए ही आ जाता है। तो ये बात और ये बात बराबर ही है, ठीक है, सेम बात है, ओके। सो अब यहाँ पे देखिए आप, अब आपका ए बराबर बी बराबर सी है, यानी आप से यहाँ से ही बोल सकते हैं कि मेरा ए बी इंटू में बी सी और इंटू में सी ए बराबर होगा। तो यहाँ से आप बोलेंगे ऊपर वाला टर्म कितना हो जाएगा, थ्राइस ऑफ ए बी, नीचे वाला हो जाएगा आपका ए बी, ए बी से बी कट जाएगा और आपका आंसर क्या आएगा थ्री। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि मैं आपको ये समझा पाया हूँ। अगर देखिए आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट आता है तो आप लिख दीजिए कमेंट सेक्शन के अंदर, मैं वहां पर आपके उस डाउट को प्रॉपरली क्लियर करने की, रूल आउट करने की पूरी तरह से कोशिश करूंगा। अगर स्टिल कोई डाउट रह जाएगा तो नेक्स्ट सेशन में उसको मैं कवर कर दूंगा, एड्रेस कर दूंगा, ठीक है। सो ये थे हमारे आज के पांच क्वेश्चन। और देखिए अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा इन सेशंस पे तो हम डेफिनेटली फिर पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के सेट भी करेंगे। ओके, चलिए अब मिलते हैं अगले सेशन में। बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना। और हाँ, अगर सेशन अच्छा लगा है so give it a big thumbs up, like करें इसको एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Bye bye, take care and keep preparing for exams.